नमस्कार आज शुद्धांजली दे रहे हैं ऐसे विक्तित को जिसको किसी परिचाए का चुर्रत नहीं है। आज हमारे सबके प्रिये श्री वीके बंसर चाहब ईश्वर की तरफ प्रस्तान कर गए हैं। मेरा व्यक्तिकत अनुभा उनके साथ बहुत अच्छा बहुत सुन्दर और जहां पर भी आज हम हैं शायद उनके ही शिक्षक के रूप में संस्कारों के वजह से हैं। बंसर साथ के बारे मैं थोड़ी सी आपको बात बता दूने। बंसर साथ जहां सी बुंदेलखंट से आते हैं जहां सी की रानी वाले शहर से वैसा ही जजवा और जुनून उन में पढ़ाने का था। वो एक कहानी अक्सर सुनाया करते थे जब मैं उनसे पढ़ता था वो कहते थे कि भाई बच्चेस बच्पन से ही बहुत हुनहार थे। बच्पन में बहुत गरीब परिवार से आप आते थे तो उनके घर में लाइट नहीं थी। सर यह हमेशा बताया करते थे क्लासस में। उनके खर में लाइट नहीं थी। और पासवालों के लाइट थी। तो अपने पिताजी से पूचा भई अपने लाइटे नहीं क्यों चलती है। तो पिताजी ने बोला भई लाइटे नहीं तुम लगा सकते हो। अगर तुम अगले तीन साल तक अपनी कक्षा में फरस्ट आते रहे तो अपने लाइट लग सकती है। उस समय बंसर सार को यह नहीं पता था कि मेरे पढ़ने से लाइट का क्या संब्सर ने ठान ली कि नही ठीक है मुझे लाइट अपने घर में लगानी है। आप समझें वो जब सिर्फ छटी कक्षा में थे। छटी साथ वी आठ वी तीनों कक्षाओं में फरस्ट आये। और उनको स्कूल की तरफ से तीन सो बहततर रुपे स्कॉलर्शिप के रूप में मिले। यह बात उनको नह है। आप सोचिए एक ऐसा बालक ऐसा विध्यारती जो बच्पन से ही परिवार के लिए इतना सोचता हो और निरंतर प्रयास करता हो। हमारे ऐसे श्री वी के बंसल सहाब ने अपनी पड़ाई करी बीसी करी एमसी करी इंजिनिंग करी उसके बाद आप कोटा आये कोटा में जेके में नौकरी करी। अस्टी के दशक आते आते हैं आपको ऐसी एक डिजीज होई जिसकी वैसे धीरे धीरे डॉक्टर ने गुला कि यह ऐसी है जिसको ठीक हम नहीं कर सकते धीरे धीरे बढ़ती जाएगी। जब उनके बारे में और जाना तो वो अपने मूँ से कहते थ है कि मैक्सिमम लोग इससे जो भी रस्थित रहते हैं वो कुछी समय में या तो देवलोग गमन हो जाते हैं या फिर वो पुदी सुसाइड कर लेते हैं सर ऐसा क्लास में कहा करते हैं और सच्चाई भी है पर सर की इच्छा शक्ति और कारे करने की शमता अलग ही तो जब आज हम सब लोग जानते हैं कोटा देश के नहीं विष्के मानचित्र में एक ऐसा शहर है जिस शहर के लिए प्रधान मंत्री कहने को मजबूर हो जाए कि शिक्षा की काशी वो प्रधान मंत्री के मूँ से कहलवाने का पूरा श्रे अगर किसी एक विक्ति को देने की बात कर जाए तो मेरे हिसाब से हो श्रीवी के मजसल साब के लावा और को ही नहीं हो सकता है क्या मैं जब आज विध्यारती के रूप में आपको बताऊं अभी तो आप सर को देखते थे देखते थे आकरी के कुछ सालों में तो आपको सर एक ऐसी वीलचेर पर दिखते थे जो मोट अठेगा और फिर आप सोचिए वो बोलते थे और एक टीचर था जो बोड़ पे लिखता था उनकी कही होई बात उस टीचर को और कैसे लिखना है इस बात के लिए सर्फ दो कोई भी क्लास अगर लेनी तो उसके लिए पहले बहुत बार प्रेक्टिस करते थे ताकि सिंक्रो मैं आपको शब्दों में बया भी नहीं कर सकता मैं अची थी मेरी मैच पर अवरेज था पर मैं आपको बता दूं कि चब मैं बंसल सर से पढ़ा दो जार दो मैं तो आपको जानके अशर्य होगा मेरे तीस में से अठाइस सवाल से हुए अला कि बात अभी कहने की नहीं है प पढ़ें ऐसे व्यक्तित्तों संगर्ष और इच्छा शक्ति की कहानी जो सर से हमने सीखी बात आई विध्यारती की बाद हमारे खुद के शिक्षक बनने की मैंने उनके साथ व्यक्तिकत रूप से भी सर के साथ काम किया एस एक टीचर क्या डिसिप्लिन एक होना चाहिए मेरे इसाब से वो सिनोनिम है उस बात के बंसल सर खुद एक टीचर के क्या दाईत है कैसे उसे पढ़ाना चाहिए किन-किन बात्चतों का अनुसरान उसे करना चाहिए उनसे बड़ा एक्जामपल मैंने आस तक नहीं देख सर आपके जाने की शती तो पूरा शहर पूरा देश नहीं पूरी कर सकता पर आपके दियोए शिक्षा के संसकार हम सभी अध्यापक और व्यक्ति के तरूप से मैं जरूर अनुसरों करेंगे आप जैसे कि हमेशा बोलते थे कि student is a boss उसका निरंतर ध्यार रखिए इस बात का अनुसरों हम हमेशा करेंगे आप भले देव लोग गमन हो गये हूं पर हमारी स्मृतियों में आप हमेशा रहेंगे कोटा के लोग कोटा को इस जगे पहुंचाने में जो आपका योगदान है वो सब जानते हैं कि वो ही सबसे बड़ा योगदान है जो इस शहर को यहां पर लेके आया है ज़्यादा बुलने में तो आस्टोड़ा कस्ट हो रहा है जो कि विक्तिकत रुप से सर के साथ मैंने काम करा एक गुरू का दरज़ा आपके रूप में वो गुरू दोनों प्रकार से थे एक विध्यारती जब में था तब भी वो गुरू थे तब भी वो में जब भी ससे मिलते थे मुझे स्वभागी प्राप्त हुआ कि मेरे घर पे भी सर दो बार बदा रहे बहुत कम जगे हो जाते थे अपर पतानी मुझ से